Good evening dear students, IMED के इस तीसरे ई लेक्चर में मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो बच्चों, जो सिलेबस था उसको हमने पिछली बार स्टार्ट किया था, तो उसी क्रम में हम आगे बढ़ेंगे। पहले ई लेक्चर में हमने जाना था कि जो आपका उद्यमिता होता है उससे क्या आशय है, उद्यमिता का अर्थ क्या होता है, जो विभिन्न विद्वानों ने उसकी अवधारणाएं बताई, उनकी परिभाषा दी या उनका अर्थ बताया, मीनिंग बताया, उसको हमने जानने का प्रयास किया। उद्यमी कौन होता है इसको भी जानने का प्रयास किया। इसी क्रम में आज हम जानेंगे कि उद्यमिता की विशेषताएं क्या होती हैं, यानी Characteristics of Entrepreneurship क्या होते हैं, इसको जानना जरूरी है। तो बच्चों, जो उद्यमिता की विभिन्न हमने परिभाषाएं जानी, जो अवधारणाएं जानी, तो उनसे जो कुछ है ये निम्नलिखित विशेषताएं हैं, करीब चौदह पॉइंट्स हैं, ये निकल करके आते हैं। और ये बच्चों इतने आसान हैं कि इनको थोड़ा सा आप समझेंगे कि आप मान के चलिए कि आप एक उद्यमी बनने जा रहे हैं, या आप उद्यमी का मतलब आप एक कोई नया व्यवसाय शुरू करने जा रहे हैं, तो उसमें कौन-कौन से पॉइंट्स निकल के आएंगे। तो ये आपको अपने ऊपर मानना है, फिर एक एक पॉइंट पर चलना है मान करके, तो वो आपके माइंड में बिल्कुल बैठ जाएगा और आप खुद उस चीज़ को समझ जाएंगे कि हाँ ये कितना आसान है। तो उद्यमिता की जो पहली विशेषता है, आपने देखा था परिभाषा में भी, जोखिम। उद्यमिता में जोखिम यानी रिस्क, विशेष तौर से जो फाइनेंशियल रिस्क है वो इसमें इन्वॉल्व होता है। दूसरा है एक नवाचार है, उसमें परिभाषा में बच्चों बताया गया था एक नवाचार मतलब एक इनोवेशन कार्य है, विशेष तौर से नया व्यवसाय कोई शुरू करना। तीसरा है बच्चों सृजनात्मक, यानी ये एक क्रिएटिव प्रोसेस है। ठीक है बच्चों। चौथा जो आपका है वो प्रबंधकीय कौशल एवं नेतृत्व क्षमता है। ये कॉल की जगह ये बच्चों कौशल है, इसको कर लीजिएगा, ये गलती से छूट गया है। तो प्रबंधकीय कौशल एवं नेतृत्व क्षमता यानी managerial skills and leadership capacity है। ठीक है बच्चों, ये इसकी चौथी विशेषता है। पांचवा है अवसर खोजने की एक प्रक्रिया है, यानी ये प्रोसेस ऑफ सर्चिंग अपॉर्चुनिटी है। छठवां है ये निर्णय लेने की क्रिया है, यानी ये डिसीजन मेकिंग एक्टिविटी है। आप समझिए बच्चों, इनमें से आप देखिए छह पॉइंट्स अभी तक हुए हैं, तो जोखिम है इनमें, जोखिम के बाद इनमें नवाचार है यानी इनोवेशन है, तीसरा इनमें सृजनात्मक यानी ये क्रिएटिव प्रोसेस है, चौथा है प्रबंधकीय कौशल एवं नेतृत्व क्षमता है यानी managerial skills and leadership capacity है, पांचवा है अवसर खोजने की प्रक्रिया यानी ये प्रोसेस ऑफ सर्चिंग अपॉर्चुनिटी, और छठवां है निर्णय लेने की प्रक्रिया या क्रिया, डिसीजन मेकिंग एक्टिविटी। सातवां है आपका संगठन निर्माण की प्रक्रिया यानी बिल्डिंग द ऑर्गेनाइजेशन. आठवां है आपका उद्यमिता एक व्यवहार है यानी एंटरप्रेन्योरशिप इज ए प्रैक्टिस. ये आपको व्यवहार द्वारा यानी आप करके ही इसको दिखा सकते हैं, सिर्फ आप इसको आप थ्योरी पढ़ करके नहीं इसको साबित कर सकते हैं, यानी ये क्या है, एक गुण है। नौवां क्या है, उद्यमिता सिद्धांतों पर आधारित है। उद्यमिता क्या है, बेस्ड ऑन प्रिंसिपल्स।
दसवां है आपका उद्यमिता उच्च आकांक्षा का परिणाम है। आपसे बताया था जब हम उसकी अवधारणाओं की बात कर रहे थे कि ये व्यक्ति का एक गुण है जो उसको प्रेरित करता है उद्यमी बनने के लिए। तो उद्यमिता क्या है? उच्च आकांक्षा का परिणाम है। ग्यारहवां है आपका उद्यमिता अवधारणा की उपज है। क्या है बच्चों? उद्यमिता वातावरण की उपज है, यानी entrepreneurship is created by environment. तो उद्यमिता किसी देश के आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक और जो सांस्कृतिक वातावरण है उनसे प्रभावित होती है, ये ध्यान रखना। इसीलिए इसको कहते हैं उद्यमिता वातावरण की उपज है। तो जहां ये वातावरण अनुकूल होते हैं वहां उद्यम का विकास उच्च स्तर पर होता है, और यदि ये वातावरण सहयोग नहीं करते हैं, यानी आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक वातावरण उद्यमी उद्यमियों को सहयोग नहीं करते हैं या उनके अनुकूल नहीं होते हैं, तो वहाँ पे उद्यमिता का विकास नहीं हो पाता है। बारहवां है आपका परिणाम जनित व्यवहार है। ये क्या है? रिजल्ट ओरिएंटेड बिहेवियर है। तो एक जो उद्यमी होता है वो भाग पर नहीं, पुरुषार्थ एवं प्रयास पर विश्वास करता है, यानी उद्यमिता प्रयास द्वारा परिणामों को प्राप्त करने की प्रेरणा देती है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये बारहवां इसकी विशेषता क्या हुई? परिणाम जनित व्यवहार, यानी कि रिजल्ट ओरिएंटेड बिहेवियर। तेरहवां है उद्यमिता एक पेशेवर क्रिया है, यानी एक प्रोफेशनल एक्टिविटी है। तो आज उद्यमिता एक पेशे के रूप में विकसित हो रही है और व्यक्ति में उद्यमशील जो प्रवृत्तियां हैं विकसित करने के लिए विभिन्न शिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। भारत सरकार द्वारा भी और विभिन्न जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनके द्वारा भी उद्यमिता को विकसित करने के लिए बहुत सारी नई नई स्कीम्स और वर्कशॉप्स हैं, शिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रम हैं, वो चलाए जाते हैं और लगातार उनको प्रशिक्षण दिया जाता है ताकि लोग उद्यमी बन करके निकलें या उद्यमिता की तरफ आकर्षित हों। तो ये बच्चों क्या है, एक उद्यमिता वास्तव में एक पेशेवर क्रिया है। चौदह है आपका परिवर्तनों की प्रवृत्ति, इंस्टिंक्ट ऑफ फॉर चेंजेस, यानी इसमें परिवर्तन की प्रवृत्ति, यानी नए नए व्यवसायों की खोज करना, नए तरीके से व्यवसाय करना, तो ये उद्यमिता परिवर्तन की प्रवृत्ति को दर्शाता है। तो उद्यमिता क्या करता है? परिवर्तन, उद्यमी अपनी परिवर्तन की प्रवृत्ति को प्रकट करता है और नवाचार आदि से उसकी प्रवृत्ति प्रदर्शित होती है, यानी वो अपने नवाचार द्वारा, इनोवेशन के द्वारा नए तरीके के व्यवसाय करना, नए तरीके से उद्योग को स्थापित करना, चलाना, ये नई नई चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। तो चौदहवां पॉइंट क्या होगा? ये परिवर्तनों की प्रवृत्ति है, यानी instinct of instinct for changes. तो ये चौदह बच्चों पॉइंट थे जो क्या दर्शाते हैं, उद्यमिता की विशेषताओं को दर्शाते हैं। अब ये चौदह पॉइंट्स बच्चों आप जरूर याद रखिएगा, क्योंकि जब हम उद्यमी की विशेषताएं जानेंगे, ये उद्यमिता की विशेषताएं हैं, तो उद्यमी की विशेषताएं भी यही, उद्यमी एक व्यक्ति है तो उसके अंदर ये सारे गुण होना चाहिए, तो यही चीज़ें उसके अंदर आ जाएंगी। तो इनको जरूर बच्चों आपको अच्छे से याद रखना है। आइए मैं एक बार और रिवीजन करा देता हूँ आपको।
उद्यमिता की विशेषताएं कौन-कौन सी होंगी? जोखिम, उद्यमिता में जोखिम होता है। नवाचार, इसमें नवाचार होता है। सृजनात्मक यानी एक क्रिएटिव प्रोसेस है। चौथा है प्रबंधकीय कौशल एवं नेतृत्व क्षमता, इसमें होनी चाहिए। पांचवा है अवसर खोजने की एक प्रक्रिया है, बिल्कुल सही है। छठा है निर्णय लेने की क्रिया है यानी डिसीजन मेकिंग एक्टिविटी। सातवां है संगठन निर्माण की प्रक्रिया यानी बिल्डिंग द ऑर्गेनाइजेशन. आठवां उद्यमिता एक व्यवहार है यानी एंटरप्रेन्योरशिप इज ए प्रैक्टिस. नौवां है उद्यमिता सिद्धांतों पर आधारित है, बेस्ड ऑन प्रिंसिपल्स। दसवां है उद्यमिता उच्च आकांक्षा का परिणाम है यानी कि हाई एक्सपेक्टेशंस। ग्यारहवां है उद्यमिता वातावरण की एक उपज है, बताया ना कि वातावरण अनुकूल होना चाहिए, चाहे वो आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक वातावरण ही क्यों ना हो। अगला है परिणाम जनित व्यवहार है, या आप उसमें ए, उसको भाग्य पर भरोसे नहीं बैठ सकते, आपको पुरुषार्थ करना पड़ेगा, प्रयास करना पड़ेगा, तभी आपको रिजल्ट या परिणाम अच्छे मिलेंगे। तेरहवां है उद्यमिता एक पेशेवर क्रिया है यानी प्रोफेशनल एक्टिविटी है। और चौदह है, चौदहवां है परिवर्तनों की प्रवृत्ति, इसमें परिवर्तन मांगता है, जो नया नए व्यवसाय होते हैं उसमें परिवर्तन मांगता है, यानी ये क्या है, इसकी विशेषता है उद्यमिता की। अब बच्चों बहुत महत्वपूर्ण दूसरे टॉपिक पर हम जा रहे हैं, इसको ध्यानपूर्वक जरूर देखिए। एक तो उद्यमिता की भूमिका क्या है यानी उसके जो रोल है वो क्या है, महत्व क्या है हम कहें दूसरे शब्दों में यानी इंपॉर्टेंस क्या है, और लाभ क्या है यानी एडवांटेजेस क्या हैं। तो ये रोल, इंपॉर्टेंस या एडवांटेजेस ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप, इसके बारे में हमको जानना है। तो उद्यमिता की भूमिका क्या होती है देश के विकास में, जैसे आर्थिक उसको पक्ष को मजबूत करने में, या उसका हम कहें महत्व क्या है या उसके लाभ क्या है, तो एक ही चीज़ है। अथवा हम ये कहें कि उद्यमी के कार्य क्या होते हैं यानी फंक्शंस ऑफ एंटरप्रेन्योर। ठीक है बच्चों, तो बच्चों उद्यमिता की जो भूमिका है, महत्व है या उसके लाभ हैं, उन्हीं को तो आगे ले जाना उद्यमी के कार्य होते हैं। यानी उद्यमी क्या करता है, उन सारी जो उद्यमिता उद्यमिता की भूमिका, महत्व या लाभ हैं, उनको वो आगे बढ़ाने का कार्य करता है। तो दूसरे शब्दों में यही सारे पॉइंट्स आएंगे आंसर, उद्यमी के कार्य यानी फंक्शंस ऑफ एंटरप्रेन्योर क्या हैं, ये इसी में आपका सम्मिलित हो जाएगा। तो इसको जरूर आप प्रश्न को ध्यान से समझ लीजिए ताकि आपको उत्तर समझने में और लिखने में आसानी हो। तो आर्थिक विकास में उद्यमिता के महत्व या भूमिका को निम्नलिखित बिंदुओं से स्पष्ट किया जा सकता है, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि उद्यमी के प्रमुख कार्य निम्नलिखित हैं। ठीक है बच्चों, पहला कार्य क्या है, उद्यमी प्रवृत्तियों को प्रोत्साहन देना यानी इनकरेजेस एंटरप्रेन्योर टेंडेंसीज, यानी जो भी उद्यमी से जो संबंधित प्रवृत्तियां हैं, टेंडेंसीज है, उनको प्रोत्साहित करना। दूसरा है नवाचार को प्रोत्साहन देना यानी प्रमोट्स इनोवेशन। तीसरा है नए एवं सफल उद्यमों की स्थापना करना यानी एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू एंटरप्राइजेस। चौथा है आपका सफल इकाइयों की स्थापना करना यानी एस्टेब्लिशमेंट ऑफ वायेबल यूनिट्स, यानी जो सफल सक्सेसफुल यूनिट्स होती हैं उनकी स्थापना करना।
पांचवा है नवीन तकनीकों का विकास यानी डेवलपमेंट ऑफ न्यू टेक्निक्स। छठा है संतुलित आर्थिक विकास यानी कि बैलेंस्ड इकोनॉमिक ग्रोथ। ठीक है बच्चों, क्या है ए, छठा क्या है? संतुलित आर्थिक विकास यानी कि बैलेंस्ड इकोनॉमिक ग्रोथ। सातवां क्या है आपका? नए बाजारों का विकास यानी डेवलपमेंट ऑफ न्यू मार्केट्स। आठवां है आपका रोजगार अवसर में वृद्धि यानी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, यानी ये एक उद्यमी का कार्य है कि रोजगार अवसर में वो वृद्धि करे। सातवां वाला जो पॉइंट था नए बाजारों का विकास, यानी उद्यमी का ये कार्य है कि नए बाजारों का विकास करे, संतुलित आर्थिक विकास को बढ़ावा दे, ये उसका कार्य है। और यही उसकी मैंने आपसे बताया ना कि उद्यमिता की चाहे भूमिका कह लीजिए, चाहे महत्व कह लीजिए, चाहे उसको आप कह लीजिए कि वो उसके एडवांटेजेस क्या हैं, और वही उसको उद्यमी के कार्य होते हैं। तो ये आठ पॉइंट तक अपना हो गया। नौवां है संसाधनों का समुचित उपयोग करना, ये उद्यमी का कार्य है। दसवां है आपका आर्थिक एवं सामाजिक समस्याओं के समाधान में सहायक होना, तो to solve social and economic problems. और ग्यारहवां है आपका आर्थिक विकेंद्रीकरण। आर्थिक विकेंद्रीकरण यानी डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक पावर। आर्थिक विकेंद्रीकरण का मतलब होता है कि जैसे पूरे देश में आप मान के चलिए कि एक ही कंपनी खड़ी कर दी जाए तो उसका मतलब वो केंद्रीकरण कर दिया एक या दो, लेकिन विकेंद्रीकरण मतलब छोटे छोटे उद्योगों को बढ़ावा देना, विकेंद्रीकरण कर देना, यानी हर छोटा लघु उद्योगों को इस तरीके से बढ़ावा देना कि हर व्यक्ति उद्यमी बने, छोटे छोटे व्यवसायों को चलाए, तो उसको कहते हैं आर्थिक विकेंद्रीकरण। बारहवां है आपका राजनीति, राजकीय नीतियों एवं योजनाओं के क्रियान्वयन में सहयोगी, यानी शासन द्वारा जो नीतियां बनाई जाती हैं या जो स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं उनको एग्जीक्यूट करना या उसमें सहयोगी बनना, तो contributes to the execution of government policies and plan. तो ये बच्चों आपके बारह पॉइंट्स हैं जो क्या दर्शाते हैं, उद्यमिता के जो आपके लाभ हैं या उद्यमिता के महत्व को या उद्यमिता की भूमिका को दर्शाते हैं, या हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि ये उद्यमी के कार्यों को दर्शाते हैं, यानी उद्यमी इन्हीं कार्यों को आगे बढ़ाता है या इन कार्यों को करता है, ये उसको कार्य करने पड़ते हैं। तो ये बच्चों हैं बारह पॉइंट्स, तो इनको भी आपको नोट डाउन कर लेना है और उसके बाद जो मैंने आपको समझाया उसके बाद इसको एक्सप्लेन कर लेना है अपने शब्दों में। तो ये था बच्चों आज का इतना काफ़ी है, धीरे धीरे करके हम आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट जो हमारा वीडियो है उसमें हम जानेंगे कि उद्यमिता के विकास के तत्व कौन-कौन से होते हैं या उद्यमिता में बाधाएं कौन-कौन सी होती हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम सिस्टमेटिक सिलेबस के हिसाब से हम पढ़ते चलेंगे। तो बच्चों आज के इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच. आप सभी का दिन शुभ हो।